हेलो फ्रेंड्स, मैं Shabab आज आप लोगों के साथ कुछ शेयर करना चाहती हूँ, कुछ पूछना चाहती हूँ। हम सब लोग दोस्तों सुनते रहते हैं कि बदलाव, चेंज, परिवर्तन हमें हमारी लाइफ में रखना चाहिए। कुछ लोग इसको फॉलो भी करते हैं, यानी कि वो बिलीव करते हैं कि आज हम जैसे भी हैं लेकिन कल हम वैसे ना हों। लेकिन कुछ लोगों का कहना है कि हम क्यों बदलें, हम तो जैसे हैं वैसे ही रहेंगे, चाहे उनकी वो सोच हो चाहे वो उनकी पसंद हो। तो दोस्तों एक छोटी सी मिसाल देना चाहती हूँ। कहते हैं कि जो इंसान मर जाता है या जो चीज़ बेजान होती है उसके अंदर क्या ज़रा से भी फ्लेक्सिबिलिटी, कोई मूवमेंट पाई जाती है? वो अकड़ी हुई होती है। लेकिन जिन चीज़ों में जान होती है उनमें परिवर्तन होता है। एक छोटी सी मिसाल है कि एक आर्टिफिशियल प्लांट अगर हम अपने घर में लगाते हैं तो क्या उसमें कोई ग्रोथ होती है, कोई बदलाव होता है? नहीं। हम जैसा उसको आज लगाते हैं, रखते हैं लाके घर में, वो दस साल के बाद भी वैसा ही रहता है। लेकिन जो एक पेड़ है उसे हम अगर लाकर लगाते हैं अपने घर में या एक छोटा सा बीज बोते हैं तो आज वो एक छोटा सा बीज जो है वो धीरे धीरे करके कब एक बड़ा सा पेड़ बन जाए पता भी नहीं चलता है। तो ये पहचान है कि अगर आप में जान है तो आप में बदलाव आना ही आना है। हमारी कंपनी Modicare जो कि एक नेटवर्क मार्केटिंग या Direct selling कंपनी है, वो भी यही कहती है कि सोच बदलो, खुद को बदलो, दुनिया बदलो, है ना। पहला स्टेप सोच बदलो, दूसरा खुद को बदलो और फिर दुनिया बदलो। दुनिया से मतलब यहाँ पे पूरी दुनिया नहीं है, बल्कि हमारे आसपास के जो लोग हैं उनसे है। अब कंपनी ने ये स्लोगन दिया है लेकिन इसकी गहराई बहुत ज़्यादा है। हम बिज़नेस में आते हैं लेकिन आने के बाद होता क्या है कि हम शायद इसको सही तरीके से फॉलो नहीं कर पाते हैं। सोच बदलो यानी कि दोस्तों आप अपनी पहले खुद की सोच बनाइए कि मुझे अपनी शॉप चेंज करनी है, मैं खुद बाहर से कोई सामान परचेज़ नहीं करूँगा। और फिर उसके बाद आप अपने आप पे उन सब चीज़ों को अप्लाई करिए। यानी आपने पहले सोचा, फिर सोचने के बाद आपने उसको बदला कि आप कुछ भी सामान है जो भी यहाँ पे अवेलेबल है वो हम बाहर से नहीं लेंगे, वो हम यहीं से लेंगे, ठीक है। और फिर उसके बाद जब हम खुद इस चीज़ को फॉलो करेंगे तो फिर इस चीज़ को फॉलो करने के बाद हम फिर दूसरों को बताएंगे। लेकिन होता ये है कि हम खुद प्रॉपर तरीके से इस चीज़ को नहीं सोच पाते हैं कि हमें यहाँ से सारा सामान अपनी शॉप को चेंज करना है, और हम दूसरों को बताने के लिए पहुँच जाते हैं तो वहाँ पे रिज़ल्ट जो है हमें बहुत ही ज़्यादा डिसअपॉइंटमेंट वाला मिलता है, हम वहाँ पे दुखी हो जाते हैं। सो दोस्तों पहले आप अपनी सोच बदलिए, अपनी शॉप बदलिए, फिर उसके बाद आप दूसरों की सोच बदलिए। ऐसा नहीं है कि आप अपने घर में सिर्फ दो तीन सामान लेकर आते हो और दूसरों से एक्सपेक्ट करो कि वो अपने घर का सुबह से लेकर रात तक का सामान परचेज़ करे Modicare से, ऐसा नहीं है।
दोस्तों, बात यह है कि हम Modicare या किसी भी Direct selling कंपनी को क्यों ज्वाइन करें, यानी कि उसके क्या बेनिफिट होते हैं। तो मैं बहुत जल्दी और शॉर्ट में समझाने की कोशिश करूँगी कि दोस्तों, Direct selling कंपनी जो है उसमें किसी भी तरीके का कोई इन्वेस्टमेंट नहीं होता है। जो एक्चुअल Direct selling कंपनी है और उनमें किसी तरह का कोई फ्रॉड नहीं होता है, वहाँ पे आपको कोई इन्वेस्टमेंट नहीं करनी पड़ती है, सिर्फ अपनी शॉप चेंज करनी पड़ती है। और उसके अलावा जब हम इन्वेस्टमेंट नहीं करते हैं तो हमें कोई रिस्क भी नहीं होता है, किसी चीज़ का ख़तरा भी नहीं होता है, क्योंकि हम कोई भी बिजनेस स्टार्ट करें, चाहे एक छोटी सी पान की दुकान ही क्यों ना खोले, लेकिन हमको वहाँ पे पैसे लगाने पड़ते हैं और पहले ही दिन से हमको वो जो लगाए हुए पैसे हैं वो नहीं मिल जाते हैं, बल्कि जो पैसे हमने लगाए हैं उसको अर्न करने में, कमाने में हमको काफ़ी टाइम, कई महीने या फिर साल भर लग जाएगा, अगर अच्छी चल रही है तो। नहीं तो ज़रूरी नहीं है कि हमें वो सारे पैसे जो हमने वहाँ पे उसको खोलने में, दुकान को इस्टेब्लिश करने में लगाए हैं वो मिल ही जाएँ। तो हमें ये बेनिफिट है कि हमारा कोई इन्वेस्टमेंट नहीं है, हमारा कोई रिस्क नहीं है। दूसरी बात यह है कि हमें टाइम की फ्रीडम है, किसी भी तरह की टाइम बाउंडेशन नहीं है। जब मर्ज़ी चाहे हम इस बिज़नेस को सीख सकते हैं और कर सकते हैं। उसके बाद दोस्तों, इसमें किसी भी तरह के प्रीवियस एक्सपीरियंस की रिक्वायरमेंट नहीं होती है। जब भी हम कोई बिज़नेस स्टार्ट करते हैं या अगर हम कोई जॉब करते हैं तो हमें उसमें प्रीवियस एक्सपीरियंस की ज़रूरत पड़ती है। यानी अगर कोई बुटीक की शॉप खोलना, बुटीक खोलना चाहता है तो उसे खुद वो सब चीज़ें आनी चाहिए, तभी वो उस चीज़ को स्टार्ट कर पाएगा। ऐसा नहीं है कि उसने सिर्फ पैसा लगा दिया हो और चार उसने अपने घर शॉप पे कारीगर रख लिए हों और उसकी दुकान बढ़िया फर्स्ट क्लास चलेगी। नहीं, उसे खुद भी वो काम आना चाहिए। लेकिन हमारे बिजनेस में आपको किसी भी प्रायर एक्सपीरियंस की ज़रूरत नहीं पड़ती है। सिर्फ ज़रूरत पड़ती है तो एक चीज़ की, और वो है कि क्या आप ड्रीम देखते हैं, क्या आपकी ख्वाहिश है, क्या आप सपना देखते हैं, क्या आप चाहते हैं कि आप भी वर्ल्ड टूर पे जाएं, आपके पास फाइनेंशियल फ्रीडम हो, बच्चों को अच्छी एजुकेशन दे सकें और उसके लिए आप सोचें नहीं कि हाँ पैसे होते तो मैं अपने बच्चों को ये कोर्स कराता या वो कोर्स कराता। या फिर आपको भी एक अच्छे घर की तमन्ना है। जो भी हमारी ज़रूरत होती है, लग्जरियस होती हैं, उन सब की तमन्ना है। और अगर मैं बात करूं सबसे ज़्यादा इम्पॉर्टेंट कि क्या चाहते हैं कि बुढ़ापे में भी हम किसी से लें नहीं बल्कि उनको दें, तो ये सारी चीज़ें हैं, अगर हैं तो ये बिज़नेस आपके लिए बेस्ट होता है। पार्ट टाइम में भी कर सकते हैं, फुल टाइम में भी कर सकते हैं। उसके अलावा दोस्तों, ये बिज़नेस जो है वो हमें पैसिव इनकम देता है। पैसिव इनकम मतलब कि जब हम काम कर रहे होते हैं तो उस वक्त भले ही हमको इनकम ना मिले, लेकिन अगर हम उस काम को अच्छे से कर लेते हैं तो हमें लाइफ टाइम उसका क्रेडिट मिलता रहता है। सपोज़ कि जब कोई बुक ऑथर, राइटर बुक लिख रहा होता है तो उस पूरे पीरियड में लिखने में जो उसको लगते हैं, चाहे वो दो साल लगे, चाहे चार साल लगे, चाहे छः महीना लगे, वो स्टडी करता है, कलेक्शन करता है मटेरियल्स को, समझता है, पढ़ता है, उसके बाद वो बुक लिखता है, तब जाके उसकी वो बुक पब्लिश होती है। फिर उसको धीरे धीरे करके वहाँ से रॉयल्टी या फिर इनकम उसको मिलने लगती है। सेम एज it is हमारे यहाँ भी यही है कि जब हमारा बिज़नेस कहता है कि आप इस बिज़नेस में एंटर होते हो तो आपको एज़ पर कंपनी की जो गाइडेंस है उसके अकॉर्डिंग आपको दो से पाँच साल करने होंगे काम लगकर, और उसके बाद फिर आपको ये जनरेशन टू जनरेशन इनकम देने वाला बिज़नेस है। मतलब हम सब गवर्नमेंट जॉब्स के लिए बहुत ज़्यादा एक्साइटेड होते हैं। माँ बाप लड़कियों के लिए रिश्ता ढूंढते हैं कि गवर्नमेंट जॉब वाला हो, लड़का भी चाहता है कि गवर्नमेंट जॉब हो ताकि आराम से जॉब कर सके, कोई टेंशन ना हो। और अगर खुदा ना खास्ता कुछ हो जाए तो उसके मरने के बाद या बुढ़ापे में उसको पेंशन मिलती रहे। तो दोस्तों ये बिज़नेस हमारा जनरेशन टू जनरेशन ट्रांसफ़र होता है। सो इतने सारे बेनिफिट्स, उनमें से आप देखिए कि आपको कौन सा बेनिफिट है जो अट्रैक्ट करता है और Modicare को ज्वाइन करने पर मजबूर करता है। Thank you so much friend, आज यही तक था।